आज की इस वीडियो में हम देखेंगे class12th की hisory, chapter हमारा है 6 bhakti soofi parmpra। इसका तीसरा पार्ट हम आज देखने वाले हैं। ठीक है, दो पार्ट हमारे ऑलरेडी हो चुके हैं। अगर अभी तक आपने हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं किया है तो आप टेलीग्राम ऐप डाउनलोड करें, class 12th ESP new group search करें, आपको हमारा ग्रुप मिलेगा, उसे ज्वाइन कर लें। अभी तक लगभग 2129 स्टूडेंट, 2129 स्टूडेंट आज की डेट में हमारे ग्रुप में ज्वाइन हो चुके हैं। आने वाले समय में जो हम टेस्ट सीरीज़ या जो भी हम MCQ लाने वाले हैं वो आपको वहीं पे प्रोवाइड हुआ करेंगे। ठीक है, तो आप ज्वाइन ज़रूर कर लें। अब बात करते हैं हम अपने टॉपिक पे। लास्ट हमने जो इस्लाम वाला टॉपिक पढ़ा था, आपको याद होगा कि हमने इस्लाम पढ़ा था और इस्लाम के वो जो 5 मुख्य बातें थी उसके तहत वो भी पढ़ लिया था। एक छोटा सा टॉपिक बच गया था, इसको ख़त्म करते हैं और फिर चलते हैं soofi वाले टॉपिक पे। तो देखिए, अरब मुसलमान व्यापारी मालाबार तट, जो कि केरला की बात करते हैं, हम केरल की बात करते हैं, केरल के किनारे आकर बसे। यानी अरब के जो मुसलमान थे व्यापारी, वो क्या हुए, केरल के किनारे आकर बसे। उन्होंने यहाँ की जो स्थानीय भाषा थी, जो कि मलयालम भाषा है, उसको सीखा, स्थानीय नियम जो होते थे उसको देखा, समझा, उसको अपनाया। ठीक है, एग्जाम्पल आपको यहाँ पे दिया हुआ है मातृगृहता का नियम। अब यहाँ पे देखो, आपका ज़्यादा मतलब डीप अगर क्वेश्चन पूछ लिया गया ना आपसे, तो ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि मलयालम किस राज्य की भाषा है, जो कि आपको पता होगा केरल में बोली जाती है। ठीक है, ये तो ऐसे बहुत ज़्यादा अगर डीप क्वेश्चन आया 1 मार्क्स का MCQ question, तो आपसे ऐसा क्वेश्चन बिल्कुल पूछा जा सकता है। तो आपको लाइन टू लाइन बिल्कुल ध्यान से समझते हुए चलना है। ठीक है, अब यहाँ पे मातृगृहता का आ गया। मातृगृहता जो है ये क्या होता है आपको ये भी पता होना चाहिए। तो ये एक परंपरा है। ठीक है, ये कैसी परंपरा है इसके बारे में समझते हैं। तो मातृगृहता जो है एक ऐसी परंपरा थी जिसमें स्त्री जो है वो विवाह करने के बाद अपने मायके में ही रहती है। उसका पति अगर चाहे तो वो उसके मतलब अपनी पत्नी के घर पर जाके रह सकता है। ठीक है, वैसे सामान्यतः नियम क्या होता है कि जब किसी लड़की का विवाह हो जाता है तो वो अपने मायके को छोड़कर अपने पति के घर पर रहती है। ठीक है, जो उसका ससुराल होता है, तो ये सामान्य है। लेकिन मातृगृहता में इसका उल्टा है, यानी जब लड़की जो शादी होगी वो अपने ही घर में रहेगी, उसका पति चाहे तो वहाँ पे आके रहेगा। तो ये मातृगृहता होता है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। अब शुरू करते हैं हम अपने टॉपिक को। मेन टॉपिक आपको यहाँ से समझते हुए चलना है और जो जो इंपॉर्टेंट है आपको बताते चलूँगा, बिल्कुल दिमाग में डाल लेना और इस वीडियो को बहुत ध्यान से देखना कि क्योंकि यहाँ पे कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो इस पूरे चैप्टर में सबसे ज़्यादा मुश्किल मानी जाती हैं और जो बच्चों को बहुत ज़्यादा परेशान करती है। तो पूरा फोकस बनाओ और ध्यान दो। यहाँ पे देखिए, दो समुदायों के मैंने नाम लिख दिए, एक है हिंदू और एक है मुसलमान। अगर आज के वर्तमान समय के परिदृश्य में आप इसको देखेंगे तो आप इससे क्या समझेंगे? वर्तमान समय के हिसाब से देखेंगे तो आप समझोगे कि ये हिंदू एक धर्म है और इसके जो लोग हैं वो इसको मानते हैं, ठीक है। ऐसे मुसलमानों की बात करें तो ये इस्लाम को मानते हैं। हम इसी नज़रिए से देखेंगे, यही हमारा है। लेकिन आपको इस नज़रिए से नहीं देखना, ये पुराने समय में जाते हैं हम, तो अगर आप प्राचीन समय में जाते हो तो इसका मतलब बदल जाएगा। हिंदू शब्द जो है आज के समय में हम इसको एक धर्म के रूप में देख रहे हैं, पर इसका धर्म के लिए कहीं पे भी उपयोग नहीं होता था। आखिर ये हिंदू शब्द कहाँ से आया, कैसे आया? आप चैप्टर नंबर 5 जो आपका है, चैप्टर नंबर 5 NCERT में जाके एक बॉक्स दिया हुआ है, आप वहाँ पे जाके समझिए, आपको अपने आप पता लग जाएगा, ठीक है। और मुस्लिम की बात करें या मुसलमान की बात करें तो ये जो शब्द था ना, इन शब्दों का बहुत समय तक कोई प्रचलन ही नहीं होता था। 8वीं से 14वीं शताब्दी की अगर हम बात करें तो इसके मध्य जो इतिहासकार थे उन्होंने संस्कृत के ग्रंथों का अध्ययन किया और अभिलेखों का अध्ययन किया, तो इसमें मुसलमान शब्द का कहीं पे भी प्रयोग नहीं था, ठीक है। ये बाद में ये चीज़ें प्रचलित हुई हैं। लोगों का वर्गीकरण जो अगर होता था ना उस समय में, तो वो जन्म के आधार पे होता था, ठीक है। हिंदू या मुसलमान के आधार पे जो विभाजन था वो नहीं होता था, ठीक है। कैसे वर्गीकरण होता था? वर्गीकरण होता था जन्म के आधार पे। फॉर एग्जाम्पल आपके सामने दे रखा है, मैंने यहाँ पे कुछ उदाहरण दे रखे हैं। जैसे मान लो कोई व्यक्ति तुर्की है, यानी तुर्की में रहना वाला है, तुर्की में जन्मा व्यक्ति है, तो वो तुरुस्क कहलाते थे, ठीक है। तुर्की के जो थे मुसलमान वो तुरुस्क कहलाते थे। तजाकिस्तान की अगर हम बात करें, वहाँ पे जन्मे हैं लोग हैं तो वो ताजिक कहलाएंगे। फारस की बात करें तो पारसी कहलाते थे ये लोग। तो इस तरीके से उस समय में लोगों को जन्म के आधार पे देखा जाता था, ठीक है। हिंदू और मुसलमान के रूप में उस समय में नहीं देखा जाता था, क्योंकि ये शब्द जो है ये उन ग्रंथों में नहीं मिलते हैं। तो आपको ये थोड़ा सा समझना था बस। अब आगे चलते हैं, इसे समझिए। तुर्कों और अफगानों को शक एवं यवन भी कहा गया, और इन प्रवासी समुदायों के लिए एक सामान्य शब्द जो इस्तेमाल किया जाता था वो मलेच्छ वर्ड यूज़ किया जाता था। ये जो प्रवासी थे जो बाहर से आए थे, जैसे कि तुर्की, अफगान, ये सारे अगर हम इनकी बात करें तो इनके लिए जो एक सामान्य शब्द की बात करें तो वो था मलेच्छ। आखिर ये मलेच्छ का अर्थ क्या होता है? तो मलेच्छ जो शब्द है इसके बहुत सारे मीनिंग है, यानी इसके बहुत सारे अर्थ हैं। तो अब हम सारे अर्थों को नहीं पढ़ेंगे, लेकिन कुछ बेसिक आपको यहाँ पे बताता हूँ, ये आपको पता होना चाहिए। मलेच्छ जो होता है ये वर्ड यूज़ किया जाता है असभ्य भाषा बोलने वाले के लिए, यानी एक ऐसा व्यक्ति जो एक ऐसी भाषा बोले जो बेकार हो, असभ्य हो, इस तरीके से जो बोलता हो उसके लिए मलेच्छ वर्ड जो था यूज़ किया जाता था। एक है अनार्य, ठीक है। अनार्य जो है यानी कि जो आर्य परंपरा को ना मानता हो उसको अनार्य कहा जाता है, यानी कि जो अनार्य थे वो मलेच्छ माने जाते थे, ठीक है। और जो वर्ण व्यवस्था का पालन ना करे, क्योंकि आपको पता है वैदिक सभ्यता आपने पढ़ा है, आर्य के बारे में आपने पढ़ा है, तो आपको पता होगा कि चार वर्णों की व्यवस्था भी थी, ठीक है। आर्य जो थे, ब्राह्मण वगैरह, ये सभी समाज जो था वो चार वर्णों को मानता था, लेकिन जो इन चार वर्णों वाली व्यवस्था को, वर्ण व्यवस्था वगैरह को ना माने वो मलेच्छ कहलाएंगे, ठीक है। आप ऐसे भी कह सकते हो।
और ऐसी भाषा बोलने वाले जो संस्कृत से नहीं उपजी, ऐसे शब्दों में हीन भावना नहीं थी। यानी ऐसी भाषा बोलते थे ये जो बाहरी थे तुर्क, अगर तुर्की भाषा बोलेंगे या अन्य भाषा बोलेंगे, पारसी फारस वगैरह की भाषा कोई बोलता है तो उसको क्या माना जाता था, क्योंकि वो ऐसा माना जाता था कि वो संस्कृत से नहीं उपजी है तो इसीलिए उसको अलग नज़रिए से देखा जाता था, ठीक है। तो ये आपको यहाँ पे समझ में आ गया होगा इतना। अब चलते हैं हम अगले टॉपिक पे, soofi. ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है और ज़्यादा क्वेश्चन यहाँ से नहीं आएंगे, पर soofi में एक टॉपिक है जो आपसे पूछा जा सकता है पेपर में। बाकी आप soofi समझ लो, यहाँ पे कुछ ऐसे शब्द आएंगे, ऐसे वर्ड आएंगे जिसका मतलब आपको बहुत ज़्यादा कंफ्यूज करेगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप ध्यान से देखें, soofivaad, soofivaad के लिए इस्लामी ग्रंथों में तसव्वुफ शब्द का इस्तेमाल किया गया है। अब देखिए ये जो soofi शब्द है ना, ये अंग्रेजी के soofism से निकला हुआ है। आप soofism पढ़ते होंगे, soofism अंग्रेजी में, उससे निकला है soofivaad, ठीक है। तो लेकिन अगर इसे इस्लामी ग्रंथों में देखें तो वहाँ पे soofivaad नहीं कहा जाता इसे, वहाँ पे इसके लिए शब्द यूज किया जाता है तसव्वुफ, ठीक है। तो ये आपको एक पॉइंट याद रखना था, 1 मार्क्स के क्वेश्चन में ऐसी चीजें पूछी जा सकती है आपसे। और ऐसा माना जाता है कि ये जो है soofivaad, ये सूफ से निकला है, ठीक है, जिसका अर्थ होता है ऊन। आपने ये पढ़ा होगा कि ये जो soofi लोग होते थे ये क्या करते थे, ऊनी जो वस्त्र होते थे, खुरदड़े ऊनी कपड़े, उसको धारण करते थे, उसको पहनते थे, ठीक है। तो उसकी तरफ इशारा किया जा रहा है। तो लेकिन कुछ विद्वान हैं वो ऐसा कहते हैं कि soofi जो है उसकी उत्पत्ति सफ़ा से हुई है, यानी अलग अलग विचारधारा है। कुछ कहते हैं कि ये सूफ से निकला है जिसका मतलब ऊन होता है, तो कुछ विद्वान ऐसा कहते हैं कि जो soofi शब्द है वो सफ़ा से निकला है, ठीक है, सफ़ा से बना है। अब शफ़ा का मतलब होता है साफ या फिर पवित्र, ठीक है, साफ या फिर पवित्र। आप इन सब चीज़ों को, ये 1 मार्क्स में आपसे पूछे जा सकते हैं, इसलिए बिल्कुल ध्यान से इन चीज़ों को अपने दिमाग में बिठाते हुए चलना। इस्लाम धर्म जो, जैसे मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था, जो हिंदू धर्म था, हिंदू धर्म में कई सारी कुरीतियाँ और आडंबर आ गए थे, जिसकी वजह से क्या था कि कई सारे संत हुए हैं वो उससे अलग होके उन्होंने वेदों को चुनौती दे दी। आपने अलवार नैनार के बारे में पढ़ा था लास्ट वीडियो में, मैंने आपको बताया था। आपने बासवन्ना और लिंगायत, वीर शैव, इनके बारे में पढ़ा था कि किस प्रकार से इन्होंने उन कुरीतियों को चैलेंज किया, ठीक है, उसके मतलब खिलाफ आए। ऐसे ही इस्लाम जो धर्म है इसमें भी कुछ कुरीतियाँ और कुछ आडंबर थे, इसका भी कुछ लोगों ने विरोध किया जो इस विचारधारा से थोड़े अलग हो गए, वो soofi कहलाए। अब इनके बारे में आपको यहाँ पे कुछ पॉइंट टू पॉइंट याद रखते हुए चलना है। देखिए, इस्लाम में कुछ संतों को रूढ़िवादी परंपराओं से बाहर निकलकर रहस्यवाद और वैराग्य की ओर जो इनका झुकाव था वो बढ़ा। अब रूढ़िवादी का मतलब क्या होता है यहाँ पे, यानी रूढ़िवादी कुछ ऐसी परंपराएं होती है जो पुराने ज़माने की परंपराएं हैं जो चली आ रही है और हम उनके पीछे कोई लॉजिक हो या उनके पीछे कोई लॉजिक ना हो, लेकिन वो चली आ रही है तो हम उसको मान रहे हैं। मैं आपको एक एग्जाम्पल देता हूँ, बहुत ही आम एग्जाम्पल है, आपने सुना होगा कि कोई काम हम कर रहे होते हैं उस टाइम अगर कोई छींक दे तो हम कहते हैं ना, मतलब अशुभ, मतलब गलत संकेत माना जाता है, ठीक है। या फिर आप कहीं रास्ते पे जा रहे हो और बिल्ली आए और आपका रास्ता काट दे तो आप उसको अशुभ मानते हो। तो ये एक कुछ रूढ़िवादी परंपराएं हम कहेंगे कि इसके पीछे लॉजिक हो या ना हो, लेकिन ये एक ऐसी परंपरा है जो काफ़ी हम अपने पूर्वजों से, अपने पिता से, वो उन्होंने उनके पिता से सुनते आए हैं, तो हम इस चीज़ को मानते हैं या नहीं मानते, लेकिन ये चीज़ें हमारे दिमाग में आ जाती हैं, ठीक है। तो ये रूढ़िवादी है। तो इस्लाम में भी कुछ ऐसी रूढ़िवादी नियम वगैरह थे जिससे बाहर निकलकर रहस्यवाद और वैराग्य की ओर कुछ लोगों का झुकाव बढ़ा, और ये लोग क्या कहलाए, soofi कहलाए। तो ये आपको याद रखना है। इन्होंने क्या करा, रूढ़िवादी परिभाषा और धार्मिक गुरु या धर्मगुरु द्वारा दी गई जो कुरान की व्याख्या होती है, जो धर्मगुरु कुरान की व्याख्या करते थे, उसकी इन्होंने आलोचना की। और इन्होंने ये कहा कि अगर मोक्ष प्राप्त करना है या मुक्ति प्राप्त करनी है तो मुक्ति प्राप्त करने के लिए क्या करना होगा, ईश्वर की भक्ति करनी होगी, और ईश्वर के जो आदेश हैं उसका हमें क्या करना पड़ेगा, उसका हमें पालन करना पड़ेगा। ऐसा कौन कह रहे हैं, ये soofi कह रहे हैं। और इन्होंने पैगंबर मोहम्मद को इंसान कामिल बताया। आज की वीडियो का पहला क्वेश्चन आपके लिए, इंसान कामिल। अब आपको गूगल वगैरह जहां आप सर्च कर सकते हो सर्च करो, इसका क्या मीनिंग होता है आप मुझे कमेंट में बताएंगे, ठीक है। फर्स्ट क्वेश्चन है आपका आज की वीडियो से। तो आपको यहाँ पे देखिए क्या क्या समझना था कि इस्लाम धर्म में भी कुछ कुरीतियाँ, कुछ आडंबर आ गए थे, जिसके कारण कुछ लोग उस विचारधारा और रूढ़िवादी परंपरा से बाहर निकल गए और उन्होंने वैराग्य और रहस्यवाद की ओर उनका झुकाव बढ़ा। वैराग्य का मतलब क्या होता है, ठीक है, तो वैराग्य का मतलब समझिए, वैराग्य के भी कई सारे अर्थ होते हैं। इसका मतलब होता है जो ईश्वर की तरफ जाए या फिर शांति और स्थिरता की तरफ जाए, तपस्या भी इसका मतलब होता है, त्याग भी इसका मतलब होता है, कई सारे इसके मीनिंग होते हैं, ठीक है। तो ये आपको यहाँ पे पॉइंट आपको याद रखने थे। और इन्होंने जो इस्लाम के जो धर्मगुरु थे वो कुरान की जो व्याख्या करते थे उसकी इन्होंने क्या की, आलोचना की। ये पॉइंट आपको बिल्कुल याद रखने हैं। आगे चलते हैं। पैगंबर मोहम्मद जो थे उनके अनुसरण की इन्होंने बात की और सूफियों ने कुरान की व्याख्या जो थी, देखिए जो पहले से इस्लाम के धर्मगुरु थे वो कुरान की व्याख्या करते थे अपने तरीके से, ठीक है, उस व्याख्या को सूफियों ने नहीं माना। सूफियों ने क्या किया, कुरान की जो व्याख्या थी अपने निजी अनुभव के आधार पे उन्होंने उसकी व्याख्या अलग तरीके से की। तो ये भी आपको बिल्कुल ध्यान रखना है। अब यहाँ पे एक क्वेश्चन आपका कई बार आता है khankaah से रिलेटेड, ठीक है। khankaah क्या होता है, तो soofi आप समझ गए कि soofi जो थे वो मुस्लिम ही थे, लेकिन इन्होंने क्या करा, उनसे थोड़ा अलग हुए, रूढ़िवादी परंपराओं और आडंबर को इन्होंने उसका विरोध किया, ठीक है। तो ये जो soofi जो संत होते थे ये जहाँ पे निवास करते थे, जैसे हमारे में हिंदू वगैरह में आप देखते हो आश्रम का आपने नाम सुना होगा, आश्रम, या फिर आपने मठ सुना होगा। इसी तरीके से जो soofi जहाँ पे रहते थे उस इनका जो आश्रम होता था उसको khankaah का नाम दिया जाता था, ठीक है, khankaah. तो आगे इसको देखते हैं khankaah क्या है, khankaah और सिलसिला, इसको पढ़ते हैं। तो khankaah जो है वो soofi संतों, इनके जो धर्म प्रचारक हैं, इनके रहने का निवास स्थान या फिर रहने का स्थान था। khankaah का जो नियंत्रण होता था वो किसके हाथ में होता था? shekh जो होते हैं उनके हाथ में इसका नियंत्रण होता था, ठीक है। shekh, peer, मुर्शिद, ये इनके हाथ में इसका नियंत्रण होता था। तो जो shekh होते थे उनको जो मानने वाले जो लोग होते थे, यानी जो उनके अनुयायी होते थे, जो shekh संत हैं उनको जो उनके अनुयायी हैं वो मुरीद कहलाते थे, ठीक है। जैसे कि मान लो soofi संत हैं, इनको अलग अलग नामों से जाना जाएगा, ठीक है। इनके जो अनुयायी हैं इनके, या फिर हम इनके चेले कह लें या फिर इनके शिष्य कह लें, तो इनके जो शिष्य थे वो क्या कहलाते थे? वो मुरीद कहलाते थे। shekh जो थे अपने मुरीदों की भर्ती करते थे, ठीक है। ये पॉइंट आपको बिल्कुल ध्यान में रखते हुए चलना है। आध्यात्मिक व्यवहार के कुछ नियम बनाए हुए थे, जैसे कि एग्जाम्पल के लिए मैं आपको बता दूं, अगर आप मंदिर में जाते हैं तो मंदिर में जाने के कुछ नियम होते हैं। आपको पता है मंदिर में जाने हैं तो आपको जूते चप्पल बाहर उतारना है, ठीक है। आपको कई मंदिरों में लेदर वगैरह की जो चीज़ें होती हैं जैसे बेल्ट वगैरह वो अलाउ नहीं होती है। और जैसे आप गुरुद्वारे में जाते हो तो वहाँ के कुछ नियम होते हैं कि आपको सिर पे रुमाल वगैरह रखना होता है। तो इसी प्रकार से यहाँ जो ये khankaah थे इनके भी कुछ आध्यात्मिक व्यवहार के नियम वगैरह निर्धारित किए हुए थे। वो कौन करते थे? वो shekh ही करते थे। जो shekh, peer, मुर्शिद कहलाते हैं, संत, soofi संत कहलाते हैं, ये नियम निर्धारित करते थे, ठीक है, कैसे क्या होना है यहाँ पे। 12वीं शताब्दी की अगर हम बात करें तो 12वीं शताब्दी के आसपास इस्लामिक दुनिया में soofi सिलसिला का धीरे धीरे गठन होना शुरू हो गया था, ठीक है। अब सिलसिला क्या होता है? तो देखिए soofi जो होते हैं, जो soofi वंश होते हैं, इनके नाम पर ही कई सारे सिलसिले बने। सिलसिले को हम क्या बोल सकते हैं? ग्रुप्स बोल सकते हैं। अगर आपको सिलसिला समझ में ना आए तो आप एक तरह से ग्रुप इसे मान के चलो। जैसे मान लो एक ग्रुप ये हो गया soofi संतों का, एक दूसरा ग्रुप ये हो गया, एक तीसरा ग्रुप ये हो गया, एक चौथा ग्रुप ये हो गया, ठीक है। तो ये जैसे अलग अलग ग्रुप हो जाएंगे ना, जैसे कि मान लो कोई soofi वंश को जो स्थापित करने वाला होता है उसके नाम पे ही ये सिलसिले पड़ जाते हैं, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है। और soofivaad जो शुरू हुआ है ना वो भारत में शुरू नहीं हुआ, ये भी बात आपको याद रखनी है। इसकी शुरुआत जो हुई है वो ईरान फारस की साइड में हुई थी, जब ये गौरी वगैरह ये जो बाहर के आए थे इनके साथ कुछ soofi संत आए थे, उसके बाद फिर ये भारत में ये चीज़ें आई। तो ये पॉइंट आपको बिल्कुल ध्यान रखना है। तो देखिए shekh और मुरीद, shekh मतलब कौन है? shekh है वो soofi संत, गुरु कह लो आप इन्हें। मुरीद कौन है? जो उनको उनके अनुयायी हैं, जो उनको मानते हो, यानी उनके शिष्य। यानी कि shekh कौन हो गए? गुरु हो गए। मुरीद कौन हो गए? उनके शिष्य हो गए। तो shekh और मुरीद के बीच एक निरंतर रिश्ते की ओर संकेत दीक्षा के विशेष अनुष्ठान विकसित किए गए।
ठीक है, तो दीक्षा का मतलब क्या होता है? दीक्षा का मतलब है पूजा पाठ, अनुष्ठान, कुछ इस तरीके का। जैसे मान लो आप किसी सत्संग वगैरह में जाते हो तो आपने सुना होगा कईयों से कि मैंने नाम ले लिया है, बोलते हैं ना सत्संग में कि मैंने नाम ले लिया है, यानी कि उन्होंने दीक्षा ले ली है उस सत्संग की। और दीक्षा में फिर दीक्षा लेने के बाद क्या होता है कि उसको उसके नियम मानने पड़ते हैं। फॉर एग्जाम्पल जैसे कि सत्संग में जाएंगे, किसी ने दीक्षा ले लिया तो उसके बाद क्या होगा, उनको नॉनवेज वगैरह नहीं खाना, कई सारे नियम होंगे जो दीक्षा लेगा जिसकी उनको उनके नियम सारे मानने पड़ेंगे। तो ऐसे ही इनका भी क्या था कि दीक्षा के लिए विशेष अनुष्ठान विकसित किए इन्होंने। और दीक्षित जो दीक्षित है, जो दीक्षा ले रहा है, उसको निष्ठा का वचन देना होता था कि भाई अगर मैंने दीक्षा ले लिया तो मुझे बहुत सारे जो इनके नियम है उसका पालन करना ही होगा। सिर मुंडाकर थेगड़ी वाले कपड़े पहनने पड़ते थे फिर जो दीक्षित हो जाता था। और पीर की मृत्यु के बाद, जब पीर जो होते हैं इनके shekh वगैरह, जब इनकी मृत्यु हो जाती है उसके बाद उनकी जो दरगाह होती है, उनकी जो कब्र होती है, उसकी मुरीदों के लिए भक्ति का स्थल बन जाता है। यानी कि जब कोई पीर होते हैं उनकी मृत्यु जब हो जाती है तो उनको जहाँ पे दफनाया जाता है वो मजार जो होती है वो क्या हो जाती है, उनकी मुरीदों के लिए भक्ति का स्थान बन जाती है, उसको पवित्र मानते हैं ये लोग। ठीक है, ये पॉइंट आपको यहाँ पे याद रखने हैं। पीर की दरगाह पर जियारत के लिए जाने की परंपरा चल निकली। जियारत का मतलब होता है दर्शन करना या तीर्थ यात्रा वगैरह करना। तो यानी कि पीर की जो दरगाह होती है उसको लोग दूर दूर से देखने आते हैं, ठीक है, दूर दूर से वहाँ पे घूमने आते हैं, देखने आते हैं। और इस परंपरा को उर्स कहा जाता है। और ऐसा माना जाता है कि मृत्यु जब हो जाती है पीर की, तो मृत्यु के बाद पीर जो होता है ईश्वर में एकीभूत हो जाता है, यानी ईश्वर में ही समाहित हो जाता है, शामिल हो जाता है, ईश्वर के बिल्कुल करीब पहुंच जाता है। और लोग आध्यात्मिक और ऐहिक कामनाओं की पूर्ति के लिए उनका आशीर्वाद लेने जाते हैं। अगर आप कभी जाते होंगे ऐसी जगह तो आपने देखा होगा यहाँ पे क्या होता है कि लोग जाते हैं वहाँ पे अपनी कई मनोकामनाएं, ठीक है, आध्यात्मिक आप जानते हैं पूजा पाठ से रिलेटेड जो भी है, स्पिरिचुअल। और यहाँ पे एक पॉइंट आपको याद रखना है, ऐहिक। ऐहिक का मतलब क्या होता है, सांसारिक जो हमारी कामना होती है। फॉर एग्जांपल जैसे आप गए, आपने बोला वहाँ पे जाके आपने कुछ मन्नत वगैरह मांग ली, या फिर उनसे ये मांगा कि भाई मेरे अच्छे मार्क्स आ जाएं, या कुछ लोग नौकरी की बात करते हैं, कुछ मतलब लोगों की अपनी अपनी इच्छाएं जो होती हैं वो उसको मांगते हैं ईश्वर से। तो ये होता है यहाँ पे, ठीक है, ऐहिक कामनाओं की पूर्ति के लिए उनका आशीर्वाद लेने के लिए वहाँ पे जाते हैं। तो ये जियारत और ये soofi और ये जो ऐसे वर्ड आ रहे हैं ना, इन वर्ड का मतलब आपको याद रखना। इस परंपरा को उर्स कहा जाता है, ये आपको याद रखना। ऐसे शब्दों से संबंधित क्वेश्चन आपके में एक मार्क्स का आ सकता है अगर पेपर में गहराई से डीप पूछा गया तो, और डीप नहीं पूछा गया तो बिल्कुल आसान पेपर आएगा, ठीक है। अब बात करते हैं khankaah के बाहर। khankaah आप समझ गए, khankaah क्या था, वहाँ पे जो इनके पीर और जो थे ये रहते थे। अब इसके बाहर का क्या सिस्टम है इसे भी समझिए। तो देखिए ये जो soofi हैं इनमें भी बाद में दो हिस्से हो गए, ठीक है। एक ऐसा हिस्सा था जो सरिया, जो इनका कानून होता है, उस शरिया को एक ऐसा हिस्सा था जो उसको मानते थे, यानी एक ऐसे सूफी संत थे जो उस शरिया को मानते थे, और एक ऐसा हिस्सा हो गया जो उसको नहीं मानते, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है, इसी के ऊपर अब यहाँ पे पढ़ने वाले हैं। कुछ रहस्यवादियों ने सूफी सिद्धांतों की व्याख्या के आधार पर नए आंदोलन की नींव रख दी, यानी उन सूफियों से वो थोड़े अलग हो गए। इन्होंने khankaah का तिरस्कार किया, ठीक है, जबकि अभी हमने पढ़ा था कि जो सूफी होते थे वो khankaah में रहते थे, लेकिन एक अलग वर्ग बन गया जिन्होंने उस khankaah को नहीं अपनाया, उसका तिरस्कार कर दिया। ये थोड़े अलग क्यों थे? क्योंकि ये रहस्यवादी फ़कीर की ज़िंदगी बिताते हैं, यानी एक ऐसी ज़िंदगी जिसमें ये ब्रह्मचर्य का पालन तो करते ही हैं, प्लस में ये क्या कहते हैं, गरीबी जो होती है, गरीबी वाला मतलब जीवन बिताते हैं, बिल्कुल फ़कीर की ज़िंदगी बिताते हैं, ब्रह्मचर्य का पालन करते हैं। इन्हें अलग अलग नामों से जाना जाता है, कलंदर, मदारी, मलंग, हैदरी, ये इनके नाम हैं, इनको अलग अलग नाम से जाना जाता है, ठीक है। khankaah को ये नहीं मान रहे हैं, ये आपको यहाँ पे ध्यान रखना है। एक अलग ही सिस्टम इन्होंने तैयार कर दिया। और ये शरिया की अवहेलना करते हैं क्योंकि ये शरिया को नहीं मानते हैं, इसलिए इनको बेशरिया कहा जाता है। अभी मैंने आपको बताया था कि ये जो सूफी संत थे इनमें भी दो हिस्से हो गए। एक हिस्सा वो था जो कानून, इनका जो कानून है शरिया मुस्लिमों का, इसको जो कुछ ऐसे हैं जो इसको मानते हैं, और एक हिस्सा ऐसा है जो इसको नहीं मानते हैं, ठीक है। तो जो इसको मानते हैं वो क्या कहलाते हैं और जिसको नहीं मानते वो क्या कहलाते हैं, आपको ये ध्यान रखना है। यहाँ पे मुझे याद आ रहा है क्वेश्चन आया हुआ था, बच्चे ना यहाँ पे गलती कर देते हैं। देखो, जो इसको नहीं मानते यानी जो इसकी अवहेलना करते हैं वो क्या कहलाते हैं, बेशरिया। यानी जो नहीं मानते वो क्या कहलाते हैं, वो कहलाते हैं बेशरिया। लेकिन जो इसको मानते हैं वो क्या कहलाते हैं, बाशरिया, ठीक है। तो ये दो वर्ड है, बासरिया बेशरिया, बहुत मतलब मिलते जुलते वर्ड हैं, लेकिन इसके अर्थ अलग अलग हैं, तो आपको ये ध्यान रखना है। और इन्हें शरिया के पालन करने वाले सूफियों से अलग देखा जाता है, क्योंकि जो शरिया का पालन करने वाले सूफी हैं, जो बासरिया कहलाते हैं, उनसे इनको अलग देखा जाता है। क्यों? क्योंकि ये उस चीज़ को नहीं मानते हैं, ये khankaah को नहीं मानते हैं, ये उनसे अलग तरीके से रहते हैं, ठीक है, फ़कीर की ज़िंदगी जीते हैं, और तो इसलिए इनको उससे अलग देखा जाता है। तो ये पॉइंट आपको यहाँ पे छोटे छोटे बिल्कुल ध्यान में रखने हैं। तो अब बात करते हैं उपमहाद्वीप में chichti सिलसिले की, यानी उपमहाद्वीप जो है इसमें chichti सिलसिले की बात यहाँ पे करते हैं। देखते हैं क्या है। 12वीं शताब्दी के अंत में भारत आने वाले सूफी समुदायों में chichti जो थे वो सबसे अधिक प्रभावशाली थे, ठीक है। अब यहाँ पे आपका शॉर्ट क्वेश्चन अगर आ गया ना, तो शायद ऐसा क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि chichti समुदाय जो थे वो बहुत ज़्यादा प्रभावशाली थे, उसके पीछे कारण क्या थे, ये कारण आपसे पूछे जा सकते हैं। तो कारण देखिए क्या थे, कारण ये था कि ये जो थे इन्होंने अपने आप को स्थानीय परिवेश, वहाँ का जो माहौल था, जो परिवेश था, इन्होंने अपने आप को उस परिवेश में ढाल लिया, यानी कि जैसा माहौल मिला उसी में ये ढल गए उस माहौल के अनुसार। और भारतीय भक्ति परंपरा की जो विशेषताएं थी, विशिष्टता थी, उसको इन्होंने क्या कर लिया, अपना लिया। तो ये दो कारण आपको बिल्कुल याद रखने हैं। ऐसे क्वेश्चन डीप अगर पूछे जाएंगे तो पूछे जाएंगे, ठीक है। बाकी मैं आपको ये चैप्टर एक बार सारे हो जाए मैं आपको क्वेश्चन करवाऊंगा, सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर।
उसमें आसान से लेकर मुश्किल हर लेवल के क्वेश्चन करवाऊंगा, ठीक है। अब बात करते हैं chichti khankaah में जीवन। जो chichti khankaah थे, जहाँ पे ये chichti वगैरह रहते थे, इनका जो निवास स्थल था, वहाँ पे कैसा जीवन था। तो शेख निजामुद्दीन औलिया की khankaah जो थी वो दिल्ली में थी, ये काफ़ी ज़्यादा प्रसिद्ध है, ठीक है, ये आपको याद रखना है, काफ़ी ज़्यादा प्रसिद्ध है। यहाँ पे क्या है, कई जो khankaah थी, कई छोटे छोटे कमरे और एक बड़ा हॉल था, ठीक है, एक बड़ा सा हॉल, और यहाँ पे जो अतिथि लोग थे वो रहते थे और उपासना करते थे। यहाँ रहने वालों में shekh का खुद का परिवार था, जो shekh होते थे उसका खुद का परिवार, ठीक है, और उनके सेवक और उनके अनुयायी, ठीक है, यानी उनके जो मुरीद थे वो सब यहाँ पे रहा करते थे। shekh जो थे एक छोटे से कमरे में छत पे रहते थे, जहाँ पे ये क्या करते थे, मेहमानों से मिला करते थे सुबह शाम। और आंगन एक गलियारे से घिरा हुआ था और जो khankaah थी वो चारों ओर से दीवार से बाउंड्री की हुई थी। और यहाँ एक सामुदायिक रसोई यानी कि लंगर चलता था। और यहाँ पे सुबह से देर रात तक सभी तबकों के लोग जो थे वो यहाँ पे आया करते थे, ठीक है। सभी तबकों के लोग में क्या है, जैसे मान लो अमीर, गरीब, सिपाही, कवि, लेखक, या मतलब जो भी रहे होंगे यहाँ पे, ये सभी यहाँ पे निर्धन वगैरह ये सब आते थे, ताबीज वगैरह लेने, उनसे मिलने आते थे यहाँ पे, ठीक है, मुरीद वगैरह बनने के लिए यहाँ पे आया करते थे। अमीर हसन सिजजी, अमीर खुसरो, जियाउद्दीन बरनी, ये तीन नाम हैं। तीनों नाम आप एक बार देखिए, ये तीन नाम हैं। ये कवि और लेखक रहे हैं। इन्होंने क्या करा है, इन्होंने shekh के बारे में लिखा है। शेख निजामुद्दीन ने कई आध्यात्मिक वारिस, जो उनके वारिस होते हैं खलीफा, उनको चुना और उन्हें अलग अलग भागों में khankaah स्थापित करने के लिए भी भेजा कि आप अलग अलग स्थान पे जाओ और वहाँ पे khankaah स्थापित करो। इस प्रकार जो chichti थे, इनके जो उपदेश थे, इनके जो द्वारा कही गई बातें थी, वो हर जगह फैलने लगी और shekh की प्रसिद्धि जो थी, इनका यश जो था वो चारों तरफ फैल गया, मतलब बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध हो गए ये। और इनकी पूर्वजों की दरगाह पर जो थे वो तीर्थयात्री आने लगे धीरे धीरे। तो इस तरीके से ये काफ़ी ज़्यादा मतलब प्रसिद्ध होने लगे थे। अब यहाँ पे बात करेंगे chichti उपासना और जियारत और कव्वाली। देखिए सभी का पूजा पाठ करने का, ईश्वर की भक्ति करने का अपना तरीका होता है। आप सभी धर्मों में देखोगे सबका अपना कोई तरीका होगा। तो ये जो chichti उपासना थी, इनका जो उपासना का तरीका था, जियारत यानी जैसे दर्शन करना, तीर्थ यात्रा करना, कव्वाली वगैरह गाना और उसमें ईश्वर में खो जाना, इसको समझते हैं थोड़ा सा। तो देखिए soofi संतों की दरगाह पर लोग जो थे वो जियारत के लिए आते थे, यानी उसके दर्शन के लिए आते थे। पिछले 700 सालों में अलग अलग संप्रदाय के जो लोग हैं वो 5 महान chichti संतों की दरगाह पर आते हैं। या आप यहाँ पे पांचों के नाम देख सकते हैं, ठीक है। और ये इनका मृत्यु का समय दे रखा है और इनकी जो दरगाह है वो कहाँ पर है ये दे रखी है। आप इसे पढ़ लेना, आपकी NCERT book में दी हुई है।
इनमें सबसे महत्वपूर्ण जो दरगाह थी वो मानी जाती थी ख्वाजा मोइनुद्दीन chichti की, जिसको क्या कहा जाता था, गरीब नवाज। अब ऐसे क्वेश्चन आपके 1 मार्क्स में बहुत ज़्यादा पूछने के चांस है कि किसकी दरगाह को गरीब नवाज के नाम से जाना जाता था 1 मार्क्स में, तो आप याद रखें मोइनुद्दीन chichti. ये जो दरगाह थी वो shekh की सदाचारिता और इनकी धर्मनिष्ठा तथा उनकी वारिस और राजसी मेहमानों द्वारा किए गए प्रश्रय के कारण बहुत महत्वपूर्ण थी, लोकप्रिय थी। ये जो shekh थे वो काफ़ी मतलब सादगी भरा जीवन जीते थे, धर्मनिष्ठा को अपनाते थे और उनके जो वारिस थे, ठीक है, और राजसी मेहमान को आप शाही मेहमान एक तरह से कह सकते हो, ये राजा वगैरह से संबंधित आप कह सकते हो। इनके द्वारा इनको क्या किया गया था, प्रश्रय दिया गया था। यहाँ पे प्रश्रय जो है इसकी टाइपिंग का मिस्टेक है, ये प्रश्रय कुछ इस तरीके से लिखा जाएगा, यानी इन्होंने इनको एक तरह से संरक्षण दिया हुआ था, ठीक है, इसलिए ये और ज़्यादा महत्वपूर्ण और लोकप्रिय हो गए थे। मोहम्मद बिन तुगलक की बात अगर हम करें तो ये जो शासक था, ये जो सुल्तान था, ये पहला ऐसा सुल्तान था जो इनकी दरगाह पर आया था, ठीक है। सुल्तान यानी लोग तो बहुत सारे जाते थे, पर अगर एक सुल्तान जाए तो मोहम्मद बिन तुगलक जो था वो पहला था। और पहली इमारत जो यहाँ पे बनाई थी वो सुल्तान गियासुद्दीन खिलजी जो थी उसने बनाई थी। और अकबर का आपको क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि कौन सा ऐसा शासक था जो यहाँ पे 14 बार आया था, तो अकबर यहाँ पे 14 बार आया था, ठीक है। तो ये आपको पॉइंट, ये अकबर वाला ज़्यादा इंपॉर्टेंट लग रहा है मुझे, 1 मार्क्स के लिए आप बिल्कुल इनको याद करते हुए चलेंगे। प्रत्येक यात्रा पे जब भी कोई यात्रा होती थी बादशाह की तो वो उनको दान या भेंट वगैरह दिया करते थे, गिफ्ट वगैरह देते थे। इसका ब्यौरा जो है वो शाही दस्तावेजों में दर्ज किया जाता था कि भाई कौन से शासक ने कब यात्रा की, विजिट की वहाँ पे, और कब उन्होंने क्या दान दिया, उसका लिखा जाता था। नाच और संगीत ये जियारत का हिस्सा था। अगर आपने soofi कोई म्यूज़िक सुना हो या फिर आपने कभी सूफियों को देखा हो तो आपने देखा होगा कि वो कव्वाली गाते हैं और बिल्कुल खो जाते हैं उसमें, ठीक है, नाचते गाते रहते हैं। तो ये इनका जियारत का एक तरीका, हिस्सा ही था मतलब, तो ये आप यहाँ पे देख सकते हैं। भाषा और संपर्क, अब ये जो soofi संत पढ़ रहे हैं हम, आखिर भाषा और संपर्क क्या था, इससे भी संबंधित एक दो पॉइंट आपको याद रखते हुए चलने हैं। जो chichti थे इन्होंने क्या करा, जो स्थानीय भाषा थी यानी जो लोकल लैंग्वेज थी उसको अपना लिया। दिल्ली में जो chichti सिलसिला थे इसके लोग हिंदवी में बात करते थे। बाबा फरीद, इन्होंने क्या किया, जो क्षेत्रीय भाषा थी, लोकल जो लैंग्वेज थी, उसमें काव्य की रचना की और इसका संकलन हमें गुरु ग्रंथ साहिब जो है उसमें दिखता है। कुछ soofi जो थे उन्होंने क्या किया कि लंबी कविताएं मसनवी लिखी। अब ये मसनवी जो होता है ये शब्द, इसका मतलब क्या होता है, कुछ ऐसे वर्ड आपको यहाँ पे मिलेंगे जो आपको कंफ्यूज करेंगे। तो मसनवी का आप देखिए ये एक लेखन शैली है, यानी लिखने का एक तरीका है, और इसमें लिखने के तरीके में क्या होता है महत्वपूर्ण कि इसमें वर्णात्मक होता है, ठीक है, यानी डिस्क्रिप्टिव।
वर्णन किया जाता है किसी चीज़ का, किसी घटना का। मलिक मोहम्मद जायसी के द्वारा जो लिखी गई जो पद्मावत है, इसमें भी प्रेम भावना को बताया गया है। पद्मिनी और चित्तौड़ के राजा जो रतन सेन थे, इनकी प्रेम कथा के इर्द गिर्द घूमता है। देखिए यहाँ पे ना एक अभी जो आपका एग्जाम हुआ था लास्ट, ठीक, अभी ये जो बोर्ड एग्जाम हुआ है 2020, जो आपके सीनियर हो चुके हैं उनके में ये क्वेश्चन आया हुआ था। ये आप बिल्कुल याद रखें कि पद्मावत जो है इसको लिखने वाले कौन थे, तो आपको मलिक मोहम्मद जायसी जो हैं ये आपको याद रखना है। ऐसे क्वेश्चन आपके आ सकते हैं। दक्कन के कर्नाटक के बीजापुर वगैरह के आप आसपास देखोगे तो वहाँ पे दक्खनी में छोटी कविताएं लिखी मिली हैं। ये कविता जो थी 17वीं और 18वीं शताब्दी में यहाँ बसने वाले जो chichti संत थे इनके द्वारा रची गई थी। और इसमें क्या था कि जो महिलाएं वगैरह होती थी यहाँ की, इनके द्वारा जो घरेलू कार्य वगैरह किए जाते थे उस समय में वो गाए जाते थे। जैसे चक्की पीसना या फिर घर के काम चरखे वगैरह जो काटने होते हैं उसके दौरान ये जो कविताएं होती थी वो गाई जाती थी। ठीक है, तो ये सिंपल सिंपल से यहाँ पे पॉइंट थे, ये बिल्कुल आपको याद करते हुए चलना है। अब जो सबसे इंपॉर्टेंट है यहाँ पे, अगर soofi से क्वेश्चन कोई आ गया तो स्टार्टिंग से तो ठीक है, नहीं तो ऐसा क्वेश्चन आपके पेपर में बहुत ज़्यादा चांस होते हैं पूछे जाने के। अभी आपने अलवार और नैनार के राज्यों से क्या संबंध थे लास्ट किसी पार्ट में मैंने आपको बताया था, ठीक है। ऐसे ही soofi जो थे, soofi का मतलब वो सारे संत, और राज्य का मतलब है यहाँ पे शासक, यानी जो शासक होते थे, जो राजा होते थे, सम्राट होते थे, सुल्तान होते थे, जो भी, उन शासकों के साथ soofi जो संत होते थे इनके कैसे संबंध थे, ये आपको यहाँ पे पेपर में इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है। तो देखिए यहाँ पे क्या क्या पॉइंट बनेंगे इनके। जो chichti संप्रदाय के लोग थे वो संयम और सादगी वाले जीवन बिताते थे। ये सत्ता से खुद को दूर रखने की बात पे बल देते थे, यानी सत्ता से अपने आप को दूर रखेंगे। अब सत्ता से दूर रखने का मतलब क्या है, यहाँ पे ये मतलब मत समझना कि ये अपने आप को शासक से भी दूर रखेंगे, या शासक इनसे मिलने आएगा तो उसे मिलेंगे नहीं, या शासक इनको गिफ्ट देगा तो उस गिफ्ट को लेंगे नहीं, ऐसा नहीं है। सत्ता से दूर रखने का मतलब है खुद को, यानी कि ये शासन वगैरह में शामिल नहीं होंगे, ठीक है, यानी शासन की मोह माया जो होती है उसमें नहीं शामिल होंगे। सत्ताधारी विशिष्ट वर्ग अगर बिना मांगे, यानी सत्ताधारी वर्ग जो है अगर बिना मांगे ही कुछ भेंट दे तो soofi संत क्या करेंगे, उसको स्वीकार कर लेते थे। और सुल्तानों ने khankaah को कर मुक्त भूमि दी थी, यानी कि टैक्स फ्री जमीन दे दी थी, ठीक है, जहाँ पे ये अपने khankaah वगैरह जो भी है उसका निर्माण कर सकते हैं। chichti जो थे धन और सामान दोनों रूप से इनको दान मिलता था, उसको स्वीकार कर लेते थे। और ये जो धन और सामान जो इनको मिलता था, ठीक है, दान वगैरह में, इसको ये इकट्ठा नहीं करते थे, यानी जोड़ते नहीं थे इसको, बल्कि इसको खर्च करते थे। किस पे? खाने पे खर्च कर देते थे, कपड़े पे खर्च कर देते थे, रहने की व्यवस्था पे खर्च कर देते थे, महफिल आदि जो होती है उस पे खर्च कर देते थे।
आम लोगों में chichti जो थे काफ़ी प्रसिद्ध थे, मतलब क्योंकि chichti की इनकी दरगाह वगैरह पे कई सारे लोग जो थे वो अलग अलग स्थानों से यहाँ पे आते थे, तो ये प्रसिद्ध बहुत ज़्यादा थे। इसलिए जो शासक होते थे उन्हें पता था कि भाई बहुत बड़ा समुदाय जो है वो इनके पास जाता है, तो इसलिए शासक भी उनका समर्थन हासिल करना चाहते थे। जब दिल्ली सल्तनत की स्थापना हुई थी तुर्कों द्वारा, ठीक है, तो उस समय क्या हुआ कि जो उलमा थे उन्होंने कहा कि शरिया लागू करने की बात की गई थी, ठीक है, तो उलमा द्वारा शरिया लागू करने की बात की गई थी, तो जो शासक थे उन्होंने उसको ठुकराया। क्यों ठुकराया? क्योंकि उन्हें पता था कि जो जनता है, शासक जो है वो मुस्लिम है, ठीक है, जनता जो है वो जनता बड़ी संख्या में मुस्लिम नहीं थे, ज़्यादातर जो थे जैन, बौद्ध, हिंदू थे, मुस्लिमों की संख्या जो थी काफ़ी कम थी। ऐसे में अगर वो लागू करते हैं तो फिर वहाँ पर विद्रोह और ये चीज़ें हो सकती हैं, ठीक है, तो इसलिए उन्होंने इस चीज़ को ठुकराया क्योंकि अधिकतर जनता जो थी वो इस्लाम को नहीं मानती थी। ऐसे में सुल्तानों ने soofi संतों का सहारा लिया और सूफियों और सुल्तानों के बीच तनाव के भी कुछ एग्जाम्पल मिलते हैं कि कैसे तनाव वाली बात है। तो तनाव देखो क्या होता है कि दोनों जो थे अपनी सत्ता का दावा करने के लिए कुछ आचारों, यहाँ पे टाइपिंग की मिस्टेक है इसे ठीक करना, कुछ आचारों पे बल देते थे, कुछ बातों पे बल देते थे। देखिए जो यहाँ पे एक चीज़ आपको समझनी है, इसे मैं मिटा देता हूँ, आप यहाँ पे देखिए, ठीक है, एक तरफ हो गए शासक और एक तरफ हो गए संत, दोनों के बीच में कभी कभी कुछ तनाव की स्थिति देखी गई, क्योंकि शासक जो थे ये भी अपनी सत्ता का दावा करते थे, संत जो थे ये भी अपनी सत्ता का दावा। संत की सत्ता का दावा शासक जैसा नहीं है, ठीक है, ये मतलब संत की सत्ता का दावा का मतलब है जहाँ पे इनके फॉलोवर बहुत ज़्यादा है, अनुयायी बहुत ज़्यादा है। तो कुछ क्या आचार होते थे, क्या नियम होते थे, आचार को आप नियमों में समझो, क्या नियम होते थे जो दोनों चाहते थे। तो नियम कुछ इस प्रकार थे। सबसे पहला नियम था कि झुककर प्रणाम करना। जैसे कोई शासक से मिलने जाएगा तो क्या करेगा, शासक को देख के झुककर प्रणाम करेगा। ऐसे ही कोई संत के पास जाएगा, soofi संत के पास, तो उसको भी ये करना होगा, ठीक है, कदम चूमना। और कभी कभी soofi shekh को आडंबरपूर्ण पदवी से भी संबोधित किया जाता था। आडंबर आप जानते ही हो, बढ़ा चढ़ाकर या कुछ मतलब ऐसी चीज़ें जो बेकार की हो, ऐसी पदवी से संबोधित किया जाता था बढ़ा चढ़ाकर। एग्जाम्पल जैसे shekh निजामुद्दीन औलिया जो हैं, उनके जो शिष्य थे उन्होंने उनको कौन सी पदवी दे दी, उनको बोल दिया कि ये सुल्तान उल मशेख है। सुल्तान उल मशेख का मतलब होता है शेखों में सुल्तान, ठीक है, जो shekh हैं उनमें सबसे ऊपर जो हैं सुल्तान जो हैं ये हैं। तो इस तरीके की एग्जाम्पल भी आपको कहीं पे मिल जाते हैं। हालांकि यहाँ से जो इतना सारा मैंने आपको डीप पढ़ा तो दिया है, हो सकता है आपको थोड़ा मुश्किल भी लग रहा हो, पर ये रियल में ये मुश्किल लगता है सबको, ठीक है। तो आपके साथ अगर मुश्किल लगे तो घबराना नहीं, सबके साथ यही है, ये चैप्टर में यही पार्ट सबके लिए मुश्किल है। वीडियो को 2 बार देख लेना, 3 बार देख लेना और चैप्टर जो आपके NCERT में पढ़ लेना, आपको समझ में आ जाएगा। क्वेश्चन नहीं पूछे जाते यहाँ से, क्वेश्चन जो आता है ज़्यादातर क्वेश्चन जो पूछा जाता है वो ये वाला पूछा जाता है, soofi का राज्य के साथ क्या संबंध है, या फिर कुछ बेसिक आपसे soofi के बारे में पूछ लेंगे, या फिर khankaah के बारे में पूछ लेंगे। बहुत बेसिक क्वेश्चन आएगा, बहुत आसान टाइप का, ठीक है।
टॉपिक मुश्किल है बट क्वेश्चन बहुत आसान आता है, तो आप बस इसे समझ लेना ध्यान से। तो आज की ये जो हमारी वीडियो थी जिसको हम पार्ट थर्ड कह रहे थे, ये हमारा समाप्त हो चुका है। और अब हमारा बचा है बिल्कुल आसान, सबसे इस चैप्टर का जो सबसे आसान पार्ट है वो आपको पार्ट 4 में देखने को मिलेगा। और बहुत छोटे से 3-4 टॉपिक बचे हुए हैं जो आपके बहुत शॉर्ट में आपको अगले पार्ट में करा दिए जाएंगे, ठीक है, क्योंकि अब दो ही टॉपिक बचे हैं बिल्कुल सिंपल से। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching सभी को। जय हिंद, जय भारत।